उपवास के क्या शारीरिक फायदे होते हैं? फास्टिंग हमारे शरीर में कौन सी नई मेटाबॉलिक प्रोसेसेस शुरू करती है? And last but not the least, fasting की शुरुआत कैसे करनी चाहिए? Hello and welcome to Nourishing Kaka. अब एक जमाना था जब हमारा देश उपवास के लिए जाना जाता था। वर्धमान महावीर, गौतम बुद्ध और बाद में महात्मा गांधी जैसे महान लोगों ने उपवास के महत्व को पूरी दुनिया को समझाया और इसीलिए ये एक बहुत दुखद बात है कि आज हमारे देश में अधिकतर लोगों ने उपवास को मजाक बनाकर रख दिया है। अधिकतर लोग उपवास तो करते हैं, लेकिन सिर्फ नाम मात्र के लिए। इस तरह के लोगों ने उपवास को एक त्योहार का रूप दे दिया है और ये लोग उपवास के दिन इनफैक्ट रेगुलर दिनों के मुकाबले और भी ज्यादा भोजन खाते हैं और इन्हीं लोगों को एक्सप्लॉइट करने के लिए फलारी फूड प्रोडक्ट्स बनाने वालों की एक पूरी इंडस्ट्री खड़ी हो गई है। जैसा कि आप समझ सकते हैं कि इस तरह के उपवास का कोई मेडिकल बेनिफिट नहीं होता है, इसका कोई फायदा नहीं होता, न शारीरिक लेवल पर, ना ही आत्मिक लेवल पर या मानसिक या आध्यात्मिक लेवल पर। इस तरह की फास्टिंग का सिर्फ एक ही फायदा होता है और वो फायदा होता है फलारी फूड प्रोडक्ट्स बनाने वाली कंपनियों को। ऑफ कोर्स ऐसा नहीं है कि हमारे देश में सब लोग इस तरह का उपवास करते हैं। आज भी हमारे देश में ऐसे कई लोग हैं जो उपवास को उपवास की भावना से करते हैं, जो उपवास के महत्व को समझते हैं, जो उपवास की रिचुअल शुरू करने के कारणों को जानते हैं और जिन्हें सही तरह के उपवास से प्राप्त होने वाले मेडिकल बेनिफिट्स की जानकारी भी है। ये वो लोग हैं जिन्हें मालूम है कि सही तरह से उपवास करने से न सिर्फ उन्हें शारीरिक लेवल पर कई फायदे मिलेंगे, बल्कि मानसिक, आत्मिक और आध्यात्मिक लेवल पर भी। और ऐसे लोग सिर्फ हमारे देश में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में मौजूद। यूरोप और अमेरिका में आज ऐसे कई लोग हैं जो सही तरीके से उपवास करते हैं, जो उपवास को धार्मिक कारणों की वजह से नहीं करते, जो जानते हैं कि एक दो दिन का भोजन परहेज करने से आपका शरीर कमजोर नहीं हो जाता, बल्कि पहले से भी ज्यादा मजबूत हो जाता है, रेजिलिएंट हो जाता है। ये लोग अच्छी तरह से समझते हैं कि 36 घंटे या 48 घंटे या 72 घंटे तक भोजन न खाने से शरीर को एक नया रेजिलियंस प्राप्त होता है और आपका शरीर कुछ क्रॉनिक डिसीजेस से छुटकारा पाने में भी सफल होता है। और खुशी की बात यह है कि इस तरह की सोच रखने वालों की संख्या दुनिया में बढ़ती जा रही है और क्योंकि इस तरह के मेडिकल फास्ट करने वालों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है, तो साइंटिस्ट लोग भी इस बारे में पहले से कहीं ज्यादा रिसर्च करने लगे हैं।
और इस तरह की रिसर्च स्टडीज से हमें धीरे धीरे फास्टिंग के विभिन्न फायदों के बारे में अब और ज्यादा मालूमात होने लगी है। रिसर्च स्टडीज की वजह से आज हमें मालूम है कि फास्टिंग आपकी बॉडी में कुछ टोटली नई मेटाबॉलिक प्रोसेसेस की शुरुआत करती है, जिनके चलते आपकी बॉडी में रिपेयर और रिजुविनेशन एक नए लेवल पर होने लगता है। जब कोई व्यक्ति 18-20 घंटे से ज्यादा लंबा फास्ट करता है, उपवास करता है, तो उसकी बॉडी उस वक्त ग्लाइकोजन स्टोर्स को एग्जॉस्ट कर चुकी होती है। उसके लिवर में और उसके मसल्स में जो भी ग्लूकोज मौजूद होता है वो उसको पूरी तरह से यूटिलाइज कर चुकी होती है और तब मजबूरी में आपकी बॉडी आपके शरीर में जमा चर्बी की फैट सेल्स को एक्सप्लॉइट करना शुरू करती है। और जब आपकी बॉडी ग्लूकोज की जगह फैट का इस्तेमाल करना शुरू करती है तो उसकी वजह से आपका वजन कम होने लगता है। लेकिन उसके साथ ही साथ आपकी बॉडी में सैकड़ों नई मेटाबॉलिक प्रोसेसेस और हार्मोनल सीक्वेंसेस शुरू हो जाती हैं। इसके चलते आपके ब्लड में बेनिफिशियल कंपाउंड्स का कंसंट्रेशन बढ़ जाता है और आपकी बॉडी के हार्मोन्स के प्रोफाइल में भी सिग्निफिकेंट चेंजेस आते हैं। सन 2019 में जापान में स्थित Okinawa Institute of Science and Technology में क्योटो यूनिवर्सिटी के रिसर्च की एक रिसर्चर्स की एक टीम ने साथ मिलकर एक स्टडी में पाया कि जब हेल्दी ह्यूमन बीइंग्स ने अढ़ाई दिन तक या 60 घंटों तक उपवास किया तो उनके ब्लड सैंपल्स में बहुत सारे पॉजिटिव चेंजेस देखे गए। उनके ब्लड सैंपल्स में 42 डिफरेंट सब्सटेंसेस पाए गए जिनकी लेवल्स फास्ट न करने वाले लोगों के मुकाबले काफी ज्यादा थी। हैरान करने वाली बात यह थी कि साइंटिस्ट ने उनके ब्लड सैंपल्स में 30 ऐसे नए सब्सटेंसेस की प्रेजेंस को नोट किया जिनके बारे में उनको पहले से कोई विशेष जानकारी नहीं थी। Butyrates, organic acids, coenzymes, antioxidants, acyl carnitines और ब्रांच चेन अमीनो एसिड्स और इस तरह के कई कंपाउंड्स का कंसंट्रेशन उपवास करने वालों के ब्लड सैंपल्स में ज्यादा मात्रा में पाया गया। इनमें से कुछ कंपाउंड्स का कंसंट्रेशन 34 घंटे के बाद बढ़ना चालू हुआ और कई कंपाउंड्स का कंसंट्रेशन अट्ठावन घंटे 58 आवर्स के उपवास के बाद बढ़ गया। इन कंपाउंड्स की बढ़ी हुई लेवल्स के क्या हेल्थ बेनिफिट्स हैं उसके बारे में हमारे साइंटिस्ट अभी भी रिसर्च कर रहे हैं और इसीलिए हम ये कह सकते हैं कि हम भाग्यशाली हैं कि हम आज के इस ज़माने में रहते हैं जहां हमारी दुनिया के कुछ सबसे बड़े ब्राइटेस्ट साइंटिस्ट्स फास्टिंग के विभिन्न पहलुओं पर इतनी स्टडी कर रहे हैं। लेकिन फास्टिंग के फायदों को समझने के लिए आपको साइंटिस्ट होना ज़रूरी नहीं है। कोई भी व्यक्ति सिर्फ 24 या 36 घंटे का एक फास्ट करके फास्टिंग की खूबियों को आसानी से समझ सकता है। जहां तक मेरा अपना सवाल है, मैं पिछले कई सालों से लगातार फास्टिंग करता रहा हूं और मैं जनरली 10-15 दिन में एक बार फास्ट करता हूं, वाटर ओनली फास्ट। लेकिन मैं आपको ये बात पूरे विश्वास से कह सकता हूं कि मैं जिस दिन भी फास्ट करता हूं वो मेरे पिछले 10-15 दिनों का सबसे खूबसूरत दिन होता है। उस दिन मैं अपनी मसल्स में एक नई तरह की स्ट्रेंथ और फ्लेक्सिबिलिटी फील करता हूं। उस दिन मैं अपनी बॉडी में एक नई लेवल की एनर्जी और वाइटलिटी फील करता हूं। उस दिन मेरी नींद की क्वालिटी अन्य दिनों के मुकाबले बेहतर होती है। मेरी नींद इतनी गहरी होती है कि दूसरे दिन जब मैं सोकर उठता हूं तो मुझे लगता है कि मेरा नया जन्म हुआ है। नेचुरली उस दिन मेरी कॉग्निटिव एबिलिटी अन्य दिनों के मुकाबले कहीं ज्यादा बेहतर होती है, मेरी मेमोरी बेहतर होती है, मेरी प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटीज बेहतर होती है और मैं महसूस करता हूं कि उस दिन मेरी क्रिएटिविटी भी अन्य दिनों के मुकाबले कहीं ज्यादा इंप्रूव्ड लेवल पर होती है। और इन सब के चलते नेचुरली मेरा मूड भी पॉजिटिव होता है और मेरे दिमाग में कोई इमोशनल टर्मोइल या कोई मेंटल फॉग नहीं होता। ऑफ कोर्स इन सब का मिला जुला असर ये होता है कि उस दिन मेरे चेहरे पर एक अलग तरह का रेडियंस होता है, मेरे चेहरे पे अलग तरह की मुस्कुराहट होती है और मेरे आसपास के लोग मुझे देखकर हैरान हो रहे होते हैं कि ये बंदा इतना खुश क्यों है। इनफैक्ट मैं जिस दिन फास्ट करता हूं उस दिन मेरे काम करने की ताकत, मेरा मूड और मेरी दिमागी शांति इतने सही लेवल पर होते हैं कि मेरे पास उनको बयान करने के लिए, उनको एक्सप्रेस करने के लिए शब्द नहीं है। उस आनंद को बयान नहीं किया जा सकता, उसको सिर्फ महसूस किया जा सकता है। और इसलिए मैं आज आपसे अर्ज करूंगा कि यदि आपने फास्टिंग के सही बेनिफिट्स को पहचानने की इच्छा रखी है तो एक बार सिर्फ एक 24 या 36 घंटे का फास्ट करके देखिए। अब यहां मैं ये बात जानता समझता हूं कि फास्ट करने का फैसला करना आसान नहीं होता। भोजन खाना हमारे जीवन का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है और उसे अवॉइड करने का फैसला करना आसान नहीं होता। और आज से सिर्फ 15 साल पहले तक मैं खुद फास्टिंग से डरा करता था, इसलिए मैं किसी अन्य व्यक्ति को दोष नहीं दे सकता। मुझे लगता था कि अगर मैं खाना नहीं खाऊंगा तो मैं मर जाऊंगा। तो मैं इस डर को समझ सकता हूं। I can totally relate to this apprehension. और इसलिए यदि आपने पहले कभी भी कोई फास्ट नहीं किया तो उस हालत में मेरी सलाह होगी कि आप शुरुआत करें पहले इंटरमिटेंट फास्टिंग से। आप वाटर ओनली फास्ट करने से पहले कुछ दिनों तक इंटरमिटेंट फास्टिंग करें। कोशिश करें कि आप पूरे दिन में सुबह उठने से लेकर बिस्तर से बाहर आने के समय से लेकर रात को जब आप वापस बिस्तर में जाएं, सोने को जाएं, उसके बीच में आप जो भी खाएं, जो भी पिएं, वो सब 8 घंटों के भीतर खाएं और पिएं। इन खाने पीने की चीज़ों में आप ज़रा भी कटौती न करें, 1% की भी कटौती न करें। आप वो सब कुछ खाएं जिसे आप खाते हैं या खाना चाहते हैं, सिर्फ एक छोटी सी कोशिश करें, और वो ये कि आप जो भी पूरे दिन में खाने पीने वाले हों, आप उस पूरे कार्यक्रम को आठ घंटों के अंदर पूरा कर लें। यदि आपको आठ घंटे भी मुश्किल लगते हैं तो आप शुरुआत दस घंटों से करें, जिसका मतलब है कि यदि आप अपने खाने पीने के कार्यक्रम की शुरुआत सुबह नौ बजे करते हैं तो आप रात को सात बजे तक अपने खाने पीने का पूरा प्रोग्राम समाप्त कर लें। इससे आपको ऑटोमेटिकली चौदह घंटे का इंटरमिटेंट फास्टिंग का बेनिफिट मिलना शुरू हो जाएगा। और एक बार जब आप कुछ दिनों के लिए चौदह या सोलह घंटे तक फूड ईटिंग को अवॉइड कर लेते हैं तो आपको खुद ये लगेगा कि अब आप चौबीस घंटे का फास्ट कर सकते हैं। और एक बार जब आप चौबीस घंटे का फास्ट कर लेंगे तो आपको ये महसूस हो जाएगा कि मैंने आपको फास्टिंग के जो भी बेनिफिट्स बताए थे वो कम बताए थे, और वो इसलिए क्योंकि जैसा कि मैंने पहले भी आपसे कहा कि मेरे पास फास्टिंग के बेनिफिट्स को एक्सप्रेस करने के लिए शब्द नहीं है। और एक बार जब आप चौबीस घंटे का फास्ट कर लेंगे तो आप ये भी रियलाइज कर पाएंगे कि क्यों हमारे देश के कुछ सबसे बड़े विचारकों और रिलीजियस मास्टर्स ने लगातार उपवास किए, क्यों भगवान बुद्ध ने, क्यों भगवान महावीर ने और बाद में महात्मा गांधी जैसे महान लोगों ने उपवास को अपने जीवन का अभिन्न अंग आखिरी सांस तक बनाए रखा।